आपका घर आपके बारे में क्या कहता है कि आपको पता है हाई my name is Shashang Jain welcome back to my channel Vodofa आज मैं आपको इस वीडियो में entry के बारे में बताने वाला हूँ कि आपके घर की entry कैसी हो how can you make your entry more beautiful your for your more beautiful and more attractive हम अक्सर कहते हैं नहीं अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए तभी बताऊंगा आगे please hit the subscribe button and do not forget the bell notification icon there उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा चलो अब बताता हूँ कि हम अक्सर कहते हैं कि first impression is our last impression कि जो similarly आपके घर के साथ भी वैसा ही होता है तो जो घर की entry है वो आपकी घर का first impression है वो आपको बताता है कि आपकी personality कैसी है कोई भी घर में आया सबसे पहले वो entry पे आएगा bell दबाएगा और आपको गौज करने की कोशिश करेगा वो देखेगा कि आपकी इस तरीके के घर में रहते हैं आपकी entry कितनी beautiful है आप कितने कितना पैसा आपने घर में कर्च किया है so on and so forth तो बहुत सारे लोगों के बहुत सारे parameters हैं और ये entry से ही गौज हो जाते हैं so we at Woodhofer believes चितनी सुंदर entry होगी उतना ही घर भी सुंदर होगा similarly अगर आप अपने घर को अच्छा और खूब अच्छा interior करना चाहते हो और कर भी रहे हो और अपने entry या fire को छोड़ दिया तो मैं बोलता हूँ waste है entry को भी बहुत अच्छे से कर लो fire को भी बहुत अच्छे से कर लो तभी मज़ाएगा आज मैं इस वीडियो में आपको बहुत सारे design tips and tricks बताने वाला हूँ fire के जो आप छोटे से बड़े areas में implement कर सकते हो आईए देखते हैं क्या-क्या है इस वीडियो में आपके लिए so the first type of fire design is with a mirror तो हम देखते हैं fire मतलब entry या तो gate के अंदर का हिस्सा या gate के बाहर का हिस्सा अगर आप apartment में रहते हैं तो छोटी सी gallery होती है अगर आप कोटी में रह रहे हैं तो भी आपको एक entry पे थोड़ा सा fire मिल जाता है वो driver के रूप में हो या parking के रूप में हो या कैस सकते हैं so this is first kind of fire जैसे कि आप अभी मेरे वीडियो में देख रहे हैं बहुत सारे pictures में आपको देखने को मिलेगा मैं आपको दिखा रहा हूं कि जिसमें बहुत सारे mirrors type of mirrors statement mirrors लगाई जा सकते हैं and maybe put up a console if needed और put up mirrors तो mirrors तो लगाई लो और console लगाना है तो additional या लगा लगा ल हैं और हमें storage की तो बहुत ज़रुत है so we are finicky about storage right हमें बहुत पसंद है तो अगर आपके वसे entry foyer में जंगा है और आपको 12 inches 14 inches 16 inches की depth मिल पा रही है तो you can create a storage cabinet there it can be a shoe rack या तो shoe rack के रूप में use हो सकती है या एक newspaper rack के रूप में use हो सकती है या कुछ और तो आप उस तरीके से उसको storage rack type format बना सकते हो ऊपर mirror लगाओ मत लगाओ wallpapers लगाओ मत लगाओ does not matter नीचे का अच्छा सा stylish storage बना लिया तो वो भी एक अच्छी entry की feel दे देगा आप पिच्चर कुसमें बहुत सारे मैं आपको दिखा रहा हूं तो आपको बहुत सारे ideas मिल जाएंगे किस तरीके के fire areas हो सकते हैं तो third kind of tip is अगर आप simple लोग है और आपको बहुत ज़्यादा fancy पसंद नहीं है तो you can create good art pieces maybe good paintings maybe good frames तो उसको भी आप fire पे लगा सकते हो maybe console रखो या ना रखो नीचे कुस storage बनाओ या ना बनाओ does not matter उस पूरी wall को painting से art pieces से या कुछ photo frame से सजाया जा सकता है तो entry करते ही हो बहुत सुंदर लगेगा और आपको एक बहुत granular feel एक अच्छी feel एक art piece की feel देने लगेगा तो आपकी simplicity भी वहीं की वहीं बरकरार रहेगी और आपका घर भी सुंदर luxurious लग सकता है fourth type is a bench so generally हम देखते हैं लोग 2-3 तरीके के foyer ही design करते हैं पर अगर आप एक bench के format में foyer को design कर लो और अच्छी से art piece एक बड़ी painting एक big size painting statement piece लगा लो और नीचे एक चोटी सी bench रख लो वह आपको जूते पहनने में भी मदद करेगा आते ही अगर आप ठके हैं दो मिनिट आपको rest करने में भी मदद करेगा और overall उसकी sanctity और improvement of the space भी हो जाएगी एक तो खुला-खुला लगेगा space भी छोटा नहीं लगेगा आपको बहुत अच्छा भी लगेगा तो you can put up a bench in my fourth design of a foyer my fifth tip for the foyer is colors good colors colors को कैसे बूल जाएं interiors में colors is a intrinsic part so अगर आप single tone या monotones या double tones यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसमें metal का accent डाल सकते हैं एक अच्छा सा console बना लीजे मेबी एक single color में उसको paint करा लीजे and maybe add some metal की accents maybe a strip maybe a profile maybe a metal handle और कुछ भी इस तरीके से उसको अच्छा सा monotone accent या metallic accent की रूप में luxury की feel दी जा सक minus use a pattern jelly or a pattern partition or a partition तो कई बर क्या होता है जब हम entry करते हैं हमें पूरा घर visible होता है and we don't want our private spaces to be visible तो drawing room या dining room हम नहीं दिखाना चाहते तो अगर आप एक चोटा सा partition या jelly या कोई element डाल दोगे आमें भी flower wash भी डाल सकते हो अगर आप ये सब कुछ डाल दोगे तो उससे आपका एक तो foyer segregate हो जाएगा divide हो जाएगा space और आपको अच्छा भी लगेगा तो छोटा सा space दो purpose का का काम करेगा first is the foyer and second is a private space for a partition जिसमें दिखे ना सामने वाला देख नहीं पाएगा के कौन बैठा है अंदर कौन क्या कर रहा है तो उस तरीकी से एक अच्छा foyer को भी design किया जा सकता है my seventh no no fifth and two seventh tip for the foyer is having a floated shelf और a floated cabinet तो मैं हमेशा बोलता हूँ अगर नीचे कुछ भी नहीं होगा और नीचे खुला होगा तो एरिया अपने आप बड़ा लगेगा तो हम लोगों ने कई designs अपने home interiors में बनाए हैं लोगों के लिए बनाए हैं और मैं कुछ pictures भी आपको दिख minute नहीं होता खुला खुला है आप अपने जूटे रख सकते हैं कुछ समान रख सकते हैं या फिर उसे खुला रख दीजिए जबरदस्ती का समान मत रखिए and maybe create a decorative space अपने घर तो इतना सुंदर बना लिया तो foyer भी तो अच्छा बना सकते हूँ my 8th tip for today is creating a niche तो कई पर क्या होता है foyers बिल्कुल flat wall होते हैं या फिर थोड़ी बहुत जंगा होती कई बिल्डर के यहां columns आ जाते हैं या कोई ऐसा piece आ जाता है जिसमें थोड़ा fire आगे पीछे हो जाए अगर वो है तो उसको problem मत समझीए उसको advantage बना दीजिए create a wall niche तो कैसी wall niche बना लीजिए जिसमें थोड़ा सा minus की तरफ वो wall niche बन जाए और आगे front में आप कुछ lighting कुछ paneling कुछ decor कुछ और element डाल दें और पीछे उसको decorate कर दें तो wall niche भी बहुत अच्छा design है foyer के लिए चाहे वो छोटा बनाए बड़ा बनाए या पूरा cover कर दें दोनों अच्छ राया क्या कुछ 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 यूज करें आप इनका mix भी कर सकते हैं आप दो तीन element जो अभी तक मैंने सारी designs बताएं हैं types बताएं हैं उनको mix कर लीजिए maybe create a console with a seating अगर जंगा है तो बैटने की जंगा भी बना लीजिए उसी के अंदर bench मत रखिएगा अलग से mirror नहीं लग पिक्चर दिखा रहा हूं तो आपको इन पिक्चर में idea लग जाएगा कि क्या क्या design क्या elements हो सकते हैं my next tip for the fire is sleek furniture तो मैं हमेशा बोलता हूं जितना घर खुला होगा जितना खुला होगा उतना ही बड़ा बड़ा लगेगा so आपको यह assume करना है और कोशिच करनी है कि मेरे गर में space कम है तो मुझे उसे और सुन्दर बनाना है तो क्या करूँ उसके अंदर sleek furniture डाल दूँ कुछ sleek elements डाल दूँ उससे वो और सुन्दर लगेगा तो एक sleek fire table maybe a sleek gallery और कुछ को और elements आप डाल सकते हो उस fire के अंदर उससे वो बहुत सुन्दर लग सकता है मैंने आपको बहुत सारे designs ideas और tips दे दिए अब आप क्या करें अपने choice और अपने theme के हिसाब से अपने fire को design कर लें entry पर चाहे वो अंदर हो या entry के वो बाहर हो दोनों ही areas बहुत important है चाहे आप fire अंदर create करो या fire बाहर create करो it's all okay there's nothing wrong in it कर सकते हो आपके उपर है कि आपके बाहर lobby में कितनी space है और आपको कैसा लग रहा है अगर आपने अच्छा partition gate यूज किया है कुछ अच्छा design gate यूज किया तो अच्छा fire बाहर भी बनाया जा सकता है I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो अगर यह वीडियो पसंद आया है like करना बिल्कुल मत बूलिए comment में ज़रूर लिखिए अगर आप कोई भी idea या कोई भी tip यूज करने वाले हैं अपने घर में और मुझे share करते रहे